राम राम सा, जय श्री राला बाबा धाम की, जय श्री किसान, विजय श्री किसान, जय संविधान। देश भर के किसान एमएसपी की गारंटी कानून को लेकर और बहुत सारी मांगों को लेकर फिर से आंदोलन की राह पर हैं और आज तेरह फरवरी विश्व के सिरमौर भारत भूमि के अजय महायोद्धा महाराजा सूरजमल जी के जन्म जयंती की इस वेला पर वो दिल्ली कूच कर रहे हैं। बहुत पहले दिल्ली कूच का किसान संगठनों ने ऐलान कर दिया था। 16 फरवरी को फिर पूरा देश बंद का भी आह्वान है। आज जो 13 फरवरी को महाराजा सूरजमल जी की जन्म जयंती पर जो दिल्ली कूच हुआ है, बहुत चुनौतीपूर्ण है। सरकार ने बड़े स्तर पर रोकने की तैयारी की है। बहुत सारे मीडिया रिपोर्ट्स में और बहुत सारे सोशल मीडिया के वीडियो जो देख रहा हूँ, उसमें लग रहा है कि किसान आंदोलन की तैयारी से ज़्यादा सरकार किसानों को रोकने की तैयारी कर रही है। जिस तरीके से किसी देश की सीमा को चाक चौबंद किया जाता है और वहाँ पर कई तरह के बैरिकेड लगाए जाते हैं, उनसे भी कई गुना ज़्यादा लेयर में सरकार ने दिल्ली और हरियाणा की सीमाओं पर अलग-अलग सुरक्षा की लेयर करके किसानों को रोकने का प्रयास किया गया है। कौन रोक रहे हैं? वही किसानों के बेटे जो किसी न किसी सरकार के संगठन में कार्यरत हैं, चाहे वो फौज में हो, चाहे वो पुलिस में हो, चाहे वो प्रशासन में हो। इस अवसर पर बड़ी आश्चर्यजनक बात यह है कि बड़े हुक्मरान अंदर बैठकर आपस में लड़ाने का काम कर देते हैं और उन बेटों की ड्यूटी उस पॉइंट पर लगा देते हैं कि आपस में यही उलझते रहें। राजस्थान की पुलिस से लेकर देश की पुलिस का एक ध्येय वाक्य है, आम जन में विश्वास, अपराधियों में डर। लेकिन यहाँ पर तो उल्टा हो रहा है कि आम जन को डराया जा रहा है और अपराधियों के हौसले बुलंद हो रहे हैं। किस तरीके से अपराधी तो अपने तरीके से काम कर रहे हैं जिसकी पुलिस को भनक तक नहीं लगती, पुलिस बाद में जांच वगैरह करती रहती है। लेकिन किसान जो अपने हकों के लिए बात कर रहे हैं, इस समय सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड और चल रहा है, फ्रांस के किसानों का आंदोलन। फ्रांस में किसान जब भी आंदोलन करते हैं और उनकी कोई बात मनवानी होती है तो वो सरकारी इमारतों को, सरकारी दफ्तरों को गंदा कर देते हैं, गोबर छिड़क देते हैं। ये उनका बड़ा अजीब और नायाब तरीका है। सरकार उनको रोकती नहीं है, आप ताजुब करोगे। और सरकार समझ जाती है कि किसानों की कोई बहुत महत्वपूर्ण मांग है, तब इन्होंने ये कदम उठाया है और उसके बाद सरकार उनकी मांगों पर विचार करती है, मानती है। ऐसे सोशल मीडिया पर अभी कंपैरिजन किया जा रहा है कि भारत में सरकारें किसानों के साथ कैसा सलूक करती है। किसान अन्नदाता है, वो भगवान है। आश्चर्य की बात यह कि मांग कर खाने वालों को हमने अन्नदाता कहना शुरू कर दिया। ये बड़ी आडंबर और अंधभक्ति की तरफ बढ़ गए। वास्तविक अन्नदाता तो किसान है, लेकिन उसकी हालत ऐसी बना दी गई कि वो किसान याचक की भूमिका में आ गया है। हाल ही में भारत सरकार ने चौधरी चरण सिंह जी को और एम एस स्वामीनाथन जी को भारत रत्न से नवाजा है।
इनके साथ साथ ही पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव, उप प्रधानमंत्री लालकृष्ण आडवाणी और कर्पूरी ठाकुर को भी भारत रत्न दिया गया। सालाना तीन लोगों को भारत रत्न देने की परंपरा रही है, लेकिन इस बार सरकार ने एक कदम आगे बढ़कर पाँच लोगों को भारत रत्न देने का ऐलान किया है। जैसे किसान मसीहा चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न का ऐलान हुआ, कई किसानों ने खुशी भी मनाई और मनानी भी चाहिए, सबने धन्यवाद भी दिया सरकार का। लेकिन ये सवाल भी किया कि क्या चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न देने में इतनी देरी करनी चाहिए? जिन लोगों को उनसे पहले भारत रत्न दिया गया, उनकी डिजर्विंग कैपेसिटी को और चौधरी चरण सिंह की कैपेसिटी को अगर आकलन किया जाए तो सरकारों ने कांग्रेस ने भी भेदभाव किया है और बीजेपी ने भी किया है। खैर, देर आए दुरुस्त आए, उनको भारत रत्न मिला। इसकी चर्चा देश भर में हुई और देश भर में जब चर्चा हुई, मैंने भी कई सारे किसान लो, लोगों से पूछा कि भाई क्या प्रतिक्रिया है, तो उन्होंने कहा साहब भारत रत्न मिला है, बधाई की बात है, लेकिन वो डिजर्विंग पर्सन उनको मिलना चाहिए था, सरकार ने दिया, उसके लिए धन्यवाद। लेकिन सरकार भारत रत्न देकर एक तरफ किसान मसीहा चौधरी चरण सिंह का मान बढ़ा रही है, लेकिन चौधरी चरण सिंह जी की जो विचारधारा थी, एम एस स्वामीनाथन की जो विचारधारा थी, उनकी जो सिफारिशें थी, उनके जो सुझाव थे, उनको सरकार अमल में नहीं ला रही है। ये बड़ी आश्चर्य की बात है। तो सरकार को जो एम एस स्वामीनाथन कमीशन ने जो रिपोर्ट दी थी, उस रिपोर्ट को लागू करना चाहिए और इसके साथ ही जो एमएसपी किसानों की गारंटी कानून है उसको लागू करना चाहिए। आजकल देश में मोदी की गारंटी का एक बड़ा होवा खड़ा किया जा रहा है, लेकिन क्या ये मोदी की गारंटी में शामिल नहीं हो सकता जब वो देश के किसानों की खुशहाली और प्रगति की बात करते हैं? दूसरी तरफ मीडिया जो बड़े टीवी चैनल्स हैं, जो नेशनलाइज हैं, उन्होंने सबने बाईस खबरें चलाना शुरू कर दिया। जिस तरीके से किसान आंदोलन को रोकने की तैयारी सरकार कर रही है, उसका बड़ा महिमा मंडन किया जा रहा है कि देखो सरकार की कितनी गजब की तैयारी, जैसे कोई गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस पर बाहरी दुश्मनों से सुरक्षा की जो तैयारी की जाती है, उस तरीके की तैयारी किसान आंदोलन को रोकने की तैयारी को दिखाया जा रहा है बड़े चस्के लेकर के। ताज्जुब की बात है। इसके साथ ही बड़ी जो विडंबना और दुख पहुंचाने वाली बात यह है कि सरकारों में बैठे लोग जो किसानों के नाम से जीत कर जाते हैं, किसानों के नाम पर अपनी राजनीति करते हैं, लेकिन किसानों की दशा और दिशा में सुधार पर चुप्पी साधे बैठे हैं। दूसरी तरफ सरकार के जो अधीनस्थ अंग हैं, वो पार्टें चाहे पुलिस हो, प्रशासन हो, पटवारी हो, फौज हो, वो सारे लोग जिनमें किसानों के बेटे हैं, वो भी अपने ही किसान भाइयों को रोकने, मारने, पीटने, बंदूक चलाने, आंसू गोला छोड़ने, कीलें ठोंकने, उसके लिए वो आमादा है और उनके बीच में आपस में झड़प करवाई जा रही है। इसका एक मध्यम स्तर का रास्ता जो बुद्ध ने भी बताया है, और मध्यम मार्ग ये हो सकता है कि किसानों से सरकार बातचीत करे। कल बातचीत भी हुई बताई, लेकिन बातचीत बिना उद्देश्य की हुई तो वो बेनतीजा हो गई। बेनतीजा होने के बाद किसानों ने ऐलान कर दिया और वो दिल्ली कूच कर गए। सरकार ने कई जगह रोकने का प्रयास किया, लेकिन किसान तो जो प्रकृति के साथ जीता है, जिस पर माँ प्रकृति और परमात्मा की बड़ी कृपा होती है, उसको कौन रोक सकता है। और उसने अपने रास्ते तय कर लिए। उनकी बड़ी प्लानिंग थी। सरकार से भी एक कदम आगे किसानों की प्लानिंग थी। पिछली बार सरकार ने तीनों किसानों के बिलों के खिलाफ जब आंदोलन किया तो सरकार को झुकना पड़ा। देश का प्रधानमंत्री माफ़ी मांग रहा था। अब कुछ लोग अंधभक्त कह रहे हैं कि माफ़ी नहीं मांगेगी दिल्ली की जनता, पता नहीं जवाब देगी, लेकिन दिल्ली की जनता तो चुप हो गई। किसी तरह की कोई नेगेटिविटी भी नहीं आ रही है। इस बार तो गुरु गोविंद सिंह के जो पंथ के सरदार भाई है, उन्होंने मोर्चा संभाल लिया और जिस तरीके से ऐतिहासिक वैभव को लौटाने की बात की जा रही है, ऐतिहासिक जो उपलब्धियां हैं उनका जो शौर्य गाथा के साथ में प्रस्तुतिकरण किया जा रहा है, उसके साथ किसानों में जोश भरा जा रहा है और लगातार आगे बढ़ रहे हैं। इस बार तो सिख भाइयों ने अपनी जो परंपरागत जो युद्ध प्रणाली कभी मुगलों के ज़माने में हुआ करती थी, बादशाहों से मुकाबला करने के लिए, उस तरीके की भूमिका में घुड़सवारों ने भी, जिनको निहंग बोलते हैं, उन्होंने भी मैदान संभाल लिया है और पुलिस को साइड किया जा रहा है। हालांकि झड़प किसानों और किसानों के बेटों के बीच ही हो रही है। सरकारी तो मस्त एसी हॉल में मंत्री और जो प्रशासन के बड़े उच्च अधिकारी लोग हैं वो तो आराम से हंसते हुए देख रहे हैं। ये बड़ी आश्चर्यजनक बात है। देश का किसान अन्नदाता जब जब भी हुंकार भरता है सिंहासन डोलते हैं। अभी प्रधानमंत्री मोदी की तुलना जर्मनी के तानाशाह हिटलर से की जा रही है कि हिटलर भी इतना ही डरपोक था कि उस तरीके से वो पुलिस और प्रशासन और फौज का सहारा लेकर इस तरीके से कांटे बिछाता था जनता और उसके बीच में। लेकिन अब क्या ये अति का अंत होने वाला है? पिछले दिनों एक वीडियो बहुत गजब चला जिसमें गोविंद गिरी जी महाराज जो है मोदी जी का जो प्रतिष्ठा महोत्सव के बाद में एक चम्मच से जूस पिला रहे हैं, जबकि कहा जाता है कि भारतीय सनातन परंपरा में तो चम्मच से इस तरीके के तो लास्ट में श्रद्धांजलि स्वरूप पिलाया जाता है। तो क्या ये मोदी सरकार की आखिरी श्रद्धांजलि होगी? इस तरीके की भी कई सारी बातें हो रही है। सोशल मीडिया पर अलग अलग तरह के अलग अलग विचारधारा के लोग अपनी बात रख रहे हैं। जो किसान समर्थक लोग हैं वो किसानों की बात तर्कसंगत तरीके से रख रहे हैं। जो पार्टी विचारधारा के लोग हैं या मोदी समर्थक लोग हैं वो उसका रिकाउंटर अपने तरीके से कर रहे हैं। कांग्रेस वाले साइलेंट तरीके से अपनी बात रख रहे हैं, दूसरे विपक्षी दल अपने तरीके से रख रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच एक बात तो कॉमन है कि किसानों की बात सुनी तो जानी चाहिए, लेकिन उसका तरीका क्या हो। तरीके के लिए किसान संगठनों ने बताया भी है। तो किसान अन्नदाता जब तक मजबूत नहीं होगा, खुशहाल नहीं होगा, तो देश कैसे तरक्की करेगा? सबसे बड़ा दानी किसान, सबसे बड़ा ऋषि कृषि का उपासक किसान, सबसे बड़ा कंट्रीब्यूट किसान करने वाला, और उसके बावजूद सारे अर्थव्यवस्था का मूल आधार किसान और उसी की रीढ़ की हड्डी तोड़ी जा रही है, तो फिर देश मजबूत कैसे बनेगा? आज देश में बताया जा रहा है कि दो तीन लाख रुपए का, दो तीन लाख करोड़ रुपए का किसानों पर कर्ज है। अगर माफ़ किया जाए तो सरकार के ऊपर दो लाख से ज़्यादा करोड़ रुपए का भार पड़ेगा। लेकिन एक तरफ तीस तीस लाख करोड़ रुपए उद्योगपतियों का माफ़ किया जा रहा है, तो क्या किसानों का कर्जा माफ़ नहीं किया जा सकता? किसानों ने चार पांच सेलेक्टेड मांगे रखी है साहब, और उन मांगों को मानने में सरकार को किसी तरह का कोई डर नहीं है, किसी तरह का कोई नुकसान नहीं है, बशर्ते कि सरकार में बैठे अफसर और राजनेता उस बात को अच्छे तरीके से समझे, तर्कसंगत तरीके से। इसके साथ ही जो किसान पुत्र राज की सेवा में है, चाहे वो अफसर के रूप में हो, कर्मचारी के रूप में हो, फौजी के रूप में हो, पुलिसकर्मी के रूप में हो, आपके उच्च अधिकारी आपको कह देते साहब इनको रोको, पीटो, भगाओ, ये करो, लेकिन आपके पास अलग-अलग तरह की मार्ग हैं। आप अपने जो सीनियर लोग हैं, बॉस हैं, जो आपको ऑर्डर कर रहे हैं मारने, पीटने, भगाने, बैरिकेटिंग करने की, उन्हें आप इस बात के लिए भी समझाइए कि साहब ये अपने हकों के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, ये न्यायोचित है, हमें इनके साथ में उलझा कर हमें आपस में मत लड़ाइए। इनकी बातों को सरकार अपने स्तर पर बुलाकर बातचीत करके समाधान करें, क्योंकि अगर इनसे रोज ही जिस फौज को, जिस पुलिस को अपराधियों से लड़ने के लिए, आतंकवादियों से लड़ने के लिए, देश की सीमाओं को सुरक्षित करने के लिए लगाया जाता है, उस फौज का इस्तेमाल अपने ही देश की जनता, जो लोकतंत्र में सर्वोच्च सत्ता है, उस सर्वोच्च सत्ता का दमन करने के लिए लगाया जा रहा है। ये बहुत ही हास्यास्पद बात है। और जिस तरीके से रोडों पर बैरिकेटिंग, अगर कभी कोई किसान या जन सामान्य व्यक्ति कोई सार्वजनिक रास्ता रोक दे, अतिक्रमण कर ले, सरकारी संपदा को, सार्वजनिक संपत्ति को किसी तरह का नुकसान पहुंचा दे, तो उसके खिलाफ मुकदमे दर्ज करने के कई सारे आधार बन जाते हैं। लेकिन अब सरकार के लोग ही जब सरकारी संपत्ति को खुर्दबुर्द करने, उसे नुकसान पहुंचाने के वो सारे हथकंडे अपना रहे हैं जो अपनाए जा सकते हैं, तो उनके खिलाफ भी केस दर्ज करवाना चाहिए। एक सोशल मीडिया भी चल भी रहा कि कुछ जागरूक लोग सरकार के जो पोर्टल पर केस दर्ज करवा रहे हैं कि साहब इन इन रास्तों पर जो कांटे बिछाए जा रहे हैं, सड़कें खोदी जा रही है, अन्य सरकारी संसाधनों का दुरुपयोग हो रहा है, उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए। और जिन सरकारी कारिंदों ने जिनके कहने से ऐसा कार्य किया, उनके खिलाफ भी क्राइम धाराओं में केस दर्ज होना चाहिए और उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। क्या सरकार ऐसा कर पाएगी? तो अब जिस तरीके से टकराव की स्थिति बन रही है, जो लोग सुन रहे हैं वो पार्टी विचारधारा से ऊपर उठकर थोड़ा सी सोचें कि क्या किसानों के साथ अन्याय नहीं हो रहा है। आपको अगर अन्याय होता हुआ नज़र आ रहा है तो इस पर मध्यस्थता करके और सरकारों को इस बात के लिए कन्वे करें कि सरकारें इनका मार्ग निकालें। समय इकसार किसी का नहीं रहता। हजारों वर्ष पहले कौन राजा था, कौन लोग शक्तिशाली थे, वो चले गए। सैकड़ों वर्ष पहले कौन था, वो भी बदल गए। आज जो सत्ता में या पावर में है वो आने वाले वक्त में भी नहीं रहेंगे। लेकिन क्या अपन जब सत्ता के शीर्ष पर बैठे हों, हम जब किसी व्यक्ति का, संस्था का, समाज का, वर्ग का, कौम का भला करने की स्थिति में हो, हमारी कलम इतनी ताकत हो और उस दौर में हम हमारी कलम की ताकत का उपयोग समाज के कल्याण के लिए न करके अगर उनके अधिकारों के दमन के लिए करेंगे तो बताइए आने वाला वक्त आपका भी दमन करेगा। कहते हैं कि कभी गाड़ी नाव पर, कभी नाव गाड़ी पर, कभी कभार तालाब सूखने पर मछलियों को दूसरे जानवर खाते हैं तो तालाब में पानी आने पर उसमें होने वाले जीवों को मछलियाँ खाकर अपना जीवन यापन भी करती है। तो इसलिए समय बदलते टाइम नहीं लगता। बड़े बड़े ताकतवर लोग आज जेलों में चले गए, बड़े बड़े बादशाह लोग आज धराशायी हो गए। इसलिए कोई भी सरकारी स्थायी नहीं है, कोई भी व्यक्ति सदैव नहीं है। ऐसी स्थिति में किसान सदियों से इस धरती का संरक्षण करता आया है। माँ प्रकृति परमात्मा का वो सच्चा उपासक रहा है। प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण किसानों ने किया है, प्राकृतिक संपदाओं का संरक्षण किसानों ने किया है और इस देश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने से लेके प्रत्येक व्यक्ति का पेट किसान ने भरा है अपनी मेहनत के दम पर। और अगर उस किसान के साथ अपन अन्याय करें, देने वाले के साथ अगर अपन अन्याय करेंगे तो बताइए, अगर आप ईश्वर को भी मानते हैं, प्रकृति को भी मानते हैं, तो फिर प्रकृति अपने साथ कितना बड़ा अन्याय करेगी। कर्मों का फल तो यही है। अगर हम किसी का रास्ता रोकेंगे तो भगवान के घर से रोकने वाले का रास्ता परमानेंट रुक जाएगा। बहुत सारी घटनाएं प्रैक्टिकल में आप सब देखते हैं कि जब जब भी जिस किसी ने किसी के ऊपर अत्याचार किया, उस अत्याचार के बाद वो खुद भी अत्याचार का शिकार हुआ और बहुत बुरी उसकी गति हुई है। तो सरकार में बैठे लोगों से, मंत्रियों से, विधायकों से, सांसदों से ये रिक्वेस्ट है कि किसानों से तहजीब से बात करके उनकी समस्याओं का समाधान करें। जिस तरीके से आपने चौधरी चरण सिंह और एम एस स्वामीनाथन जी को जो सम्मान दिया है, उस सम्मान की सार्थकता तभी है जब किसानों को अपनी उपज का पूरा लाभ मिले, एमएसपी का गारंटी कानून आए, उसके साथ ही उनके खिलाफ जो इस तरीके के आंदोलन जो संवैधानिक है, उन आंदोलनों में जो मुकदमे दर्ज किए गए हैं उन मुकदमों को वापस लिया जाए। और जिस तरीके से पुलिस प्रशासन के लोग गाँवों में जाकर के धमकियां दे रहे हैं कि अगर आप किसान आंदोलन में भाग लेंगे या उसमें शामिल होंगे तो आपके खिलाफ केस दर्ज हो जाएगा, आपका पासपोर्ट जब्त कर लिया जाएगा, आपके खिलाफ पता नहीं क्या क्या एक्शन हो जाएंगे। तो इस तरीके से जनता को डराना धमकाना ये कहाँ का लोकतंत्र है? और अगर हम एक व्यवस्था जिसमें हम आज शक्तिशाली बने हैं, कोई भी व्यक्ति जो आ, कहते हैं कि लोकतंत्र में राजा का बेटा राजा नहीं होता है, प्रजा उसे चुनती है। जब प्रजा का हम दमन करने लग जाएंगे तो फिर आप राजा भी कैसे बने रह सकते हो? ये तो समय है, वक्त बदलेगा, राजतंत्र बदले, सेना तंत्र बदले, लोकतंत्र आया और जहाँ जहाँ लोकतंत्र को ख़त्म करने की कोशिश की है वहाँ पर जनता ने राज भी बदल दिए। तो इन सब चीज़ों को समझते हुए किसान अन्नदाताओं के प्रति न्याय करें, उन्हें समानता के साथ आगे बढ़ने का अवसर प्रदान करें और इस देश का किसान जिंदा रहेगा, खेती किसानी जिंदा रहेगी तो देश आबाद रहेगा, देश खुशहाल बनेगा, मजबूत बनेगा। आज भी देश के किसानों के द्वारा जो मेहनत होती है, आप उसकी कल्पना कीजिए। एक ऋषि की परंपरा, हम सनातन को मानने वाले लोग जो हैं, या इस भारत में चाहे किसी भी धर्मों की जो मूल है, उस मूल में व्यक्ति की दिनचर्या महत्वपूर्ण है। और उस दिनचर्या में अगर किसी की सर्वश्रेष्ठ दिनचर्या है तो किसान अन्नदाता भगवान के, साक्षात भगवान के समान है। सुबह प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में चार पाँच बजे किसान की दिनचर्या शुरू हो जाती है। वो अपने दैनिक कार्यक्रमों से निपटकर उसका खेती बाड़ी प्रकृति के नज़दीक वो रहता है, लगातार मेहनत के साथ काम करता, कभी जी चुराता नहीं है, कभी आलस नहीं करता है। लगातार सुबह जल्दी से लेकर देर रात्रि तक उसकी दिनचर्या लगातार चरैवेति चरैवेति के सिद्धांत पर चलती है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो मांग कर खाते हैं, चोरी करके खाते हैं, झूठ बोलकर छल परपंच करके लोगों का हड़प कर खाते हैं। उनके पास जब पेशे की वैल्यू बढ़ जाती है, उन्हें मान सम्मान दिया जाता है, उन्हें बड़ा माना जाता है। लेकिन बड़ा आज भी किसान अन्नदाता है। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि किसानों के बेटे ही कोट पैंट और टाई पहनने के बाद अपने बाप दादाओं को भी नीचा समझने लग जाते हैं। ये भूल मत करिए, ये बहुत बड़ा पाप है। अगर आप अपने पुरखों के संघर्ष को भूल रहे हैं तो आप अपने आप को भूल रहे हैं। इसलिए आज किसानों का जो मान सम्मान बढ़ना चाहिए उसे बढ़ाने की ज़रूरत है। और जिस तरीके से संपूर्ण देश में जो किसानों के प्रति एक आंदोलन का भाव सरकारें स्थापित कर रही है, उन सरकारों को भी इस बात के लिए समझना चाहिए कि हमें किसी भी रूप में किसानों का अपमान नहीं करना चाहिए। मैं कोशिश कर रहा हूँ सतपाल मलिक जी को टेलीफोन लाइन पर लेने की, अगर वो फ़ोन उठा लेंगे तो मैं उनसे बात भी करूँगा कि आज का जो सीन है वो किस तरीके से आप देखते हैं कि सरकारें किस तरीके से कर रहे हैं। चूँकि वो चौधरी चरण सिंह जी के सानिध्य में खूब लंबे समय रहे हैं और लंबा समय रहने के कारण उन्हें किसान राजनीति का बहुत अच्छा तजुर्बा है। उन्होंने किसानों के हित में बोला, लोगों ने कई तरह की प्रतिक्रियाएं दी, लेकिन मैं समझता हूं कि जो उनका आह्वान था और उनकी जो बात थी, आज भी पूरा देश और दुनिया सतपाल मलिक को गौर से सुनती है। हो सकता है कि उनके आलोचक और प्रशंसक अलग-अलग तरीके से उसके मायने रखते हों, लेकिन उसके बावजूद भी उनकी बातें बहुत गहराई की होती है, तथ्यात्मक होती है और उन्हें बहुत अच्छे तरीके से सलीके से लोग सुनते हैं, क्योंकि उनकी बात में वजन होता है, विरोधी भी उनकी बात को सुनता है। तो इसलिए उन्होंने एक किसानों की राजनीति को जिंदा रखने की एक बहुत बड़ी जो मुहिम उन्होंने चलाई है, चाहे वो सर छोटू राम की अवधारणा को आगे बढ़ाते हों, चाहे वो चौधरी चरण सिंह जी की अवधारणा को आगे बढ़ाते हों, या फिर जितने भी हमारे महापुरुष हुए हैं जिन्होंने किसान राजनीति के लिए काम किया है, उनकी विचारधारा को आगे बढ़ाने का कार्य वो लगातार कर रहे हैं। और हमें सबको किसानों के प्रति बहुत सम्मान की भावना रखनी चाहिए। जगह जगह से कई तरह की खबरें आ रही है कि किस तरीके से किसानों का दमन किया जा रहा है। अगर अपने लोगों का इस तरीके से दमन होगा तो बताइए किस तरीके से क्या होगा। तो मैं तो यही एक शेर के माध्यम से कहना चाहूँगा कि मत चिरागों को हवा दो, ये बस्तियाँ जल जाएगी। माना कि लगा सकते हो आग पानी में, लेकिन याद रखना मगरमच्छों के साथ बेचारी मछलियाँ जल जाएगी। तो हम उन्हें मछलियों को भी बचाना है, जनमानस की भावनाओं का भी सम्मान करना है और किसानों की जो प्रमुख मांगे हैं उनको मांग कर, ये उनका हक है, वो उनकी डिमांड्स नहीं कह सकते, उनका अधिकार है, उन्हें मिलना चाहिए। किसान भी खुशहाल होने का पूरा पूरा हक रखते हैं, जो दूसरों को खुशहाल रखते हैं उन्हें खुद भी खुशहाल होने का पूरा अधिकार है। लेकिन उनकी खुशहाली में अगर आप बदहाली डालेंगे, उनकी प्रगति में अगर आप बाधा डालेंगे, तो निश्चित मानिए जो लोग दूसरों के लिए बुरा सोचते हैं, दूसरों का दमन करते हैं, एक दिन खुद का भी दमन होता है। और इस दमन से बचने के लिए किसान एकता ज़रूरी है, किसानों के प्रति सेवा भाव ज़रूरी है, किसानों के प्रति आदर और सम्मान की भावना होनी चाहिए। किसान वास्तविक अन्नदाता है। बोले किसान अन्नदाता भगवान की जय हो। क्योंकि किसानों के खेतों में ही भगवान आए। अगर भगवान आए हैं तो किसान के खेत में आए हैं। धन्ना भगत जी किसान थे और धन्ना भगत जी के घर भगवान स्वयं आए। और एक गीत बना कि कुण जाने या माया सांवरा की अजब निराली रे, त्रिलोकी को नाथ जाट को बन गयो हाड़ी रे। तो भगवान का अगर कहीं वास है तो वो किसान के खेत में है, किसान की मेहनत में है, किसान की आत्मा में है।
तो जय हो किसान अन्नदाता। और आप सभी से निवेदन है कि हम किसान पुत्र होने के नाते किसानों की इस बात को बहुत अच्छे तरीके से रखें। एक बार दादा महाराजा सूरजमल जी को पुनः प्रणाम उनकी जन्म जयंती पर, जिन्होंने जीवन में कभी हार का मुंह नहीं देखा। आज उसी को प्रेरणा मानकर किसान संगठनों ने अपना आंदोलन शुरू किया है। किसान कभी हार कर नहीं लौटता, किसान पहले भी जीता है, आगे भी जीतेगा और इस जीत के सिलसिले को हम सबको बनाए रखना है। सरकार में बैठे लोग, पार्टी की विचारधारा सहेजने वाले लोग, अलग-अलग संगठनों में काम करने वाले लोग, लेकिन सबका आखिर उद्देश्य जनता का कल्याण और किसान कौम का उत्थान करना है। तो इसलिए आप भी अगर सरकार के समर्थक हैं तो सरकार को कन्वे कीजिए, पार्टी विचारधारा से संबंध रखते हैं तो पार्टी के मुखियाओं को इस बात के लिए कन्वे कीजिए कि किसानों की वाजिब मांगों को माना जाए, उन्हें खुशहाल बना जाए। जो सिफारिशें हैं स्वामीनाथन कमीशन की, चौधरी चरण सिंह जी की विचारधारा की, उनको लागू किया जाए ताकि किसान समृद्ध बने, देश समृद्ध बने, विकसित भारत का जो सपना देश का हर नागरिक देख रहा है वो साकार हो। इन्हीं भावनाओं के साथ में जय किसान, जय संविधान, जय श्री किसान, विजय श्री किसान, जय श्री राला बाबा की जय हो, तेजाजी महाराज की जय हो, धन्ना भगत की जय हो, किसान अन्नदाता भगवान की जय हो।